Hello everyone, welcome to my YouTube channel G S classes में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज हम अपने इस वीडियो में Weekly current affairs, जिसमें 3 जनवरी से लेकर 9 जनवरी तक जितने भी इम्पोर्टेंट Current Affairs बन सकते हैं उन सभी को इसमें कवर किया गया है। फ्रेंड, अगर आपने हमारा daily current affairs daily follow किया होगा तो आप लोगों के लिए ये वाला जो क्लास है वो एज ए रिवीजन के फॉर्म में होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने विश्व रोबोटिक्स नवाचार केंद्र यानी ग्लोबल रोबोटिक्स हब बनाने के लिए या बनने के लिए 5 वर्षीय योजना शुरू की है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, चीन। हाल ही में चीन के द्वारा विश्व रोबोटिक्स नवाचार का केंद्र बनने के लिए 5 वर्षीय योजना की शुरुआत की गई है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण यानी एनटीसीए की रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2021 में कितने बाघों की मृत्यु हुई है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 126। राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण के अनुसार या राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण की रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2021 में कुल 126 बाघों की मृत्यु बाघों की मृत्यु हुई है, जो अब तक का सबसे अधिक है। यह आंकड़ा अब तक का सबसे अधिक है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे तेज उड़ने वाला इलेक्ट्रिक प्लेन किस कंपनी ने बनाया है? इसका राइट आंसर है option number D, Rolls Royce. हाल ही में रोल्स रॉयस के द्वारा विश्व का सबसे तेज उड़ने वाला इलेक्ट्रिक प्लेन या, या उड़ने वाले इलेक्ट्रिक प्लेन के निर्माण किया गया है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सेना ने कहाँ क्वांटम प्रयोगशाला यानी क्वांटम कंप्यूटिंग लेबोरेटरी की स्थापना की है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, मध्य प्रदेश के मऊ में। हाल ही में मध्य प्रदेश के मऊ में भारतीय सेना के द्वारा क्वांटम कंप्यूटिंग लेबोरेटरी की स्थापना की गई है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने महिलाओं के लिए अपनी नई नीति 2021 का ड्राफ्ट का अनावरण किया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, तमिलनाडु राज्य के द्वारा। हाल ही में तमिलनाडु राज्य के द्वारा महिलाओं के लिए एक नई नीति 2021 का अनावरण किया गया है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के अनुसार भारत में हरित ऊर्जा उद्योग 2014 से जून 2021 तक कितने अरब डॉलर का प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी एफडीआई प्राप्त किया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कुल 27 बिलियन डॉलर का। हाल ही में नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के अनुसार भारत के हरित ऊर्जा उद्योग ने वर्ष 2014 से लेकर वर्ष 2021 तक, कब से लेकर? वर्ष 2014 से लेकर वर्ष 2021 तक कुल 27 बिलियन डॉलर प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी एफडीआई प्राप्त किया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने अल्पसंख्यक समुदाय के मंदिरों की देखभाल के लिए हिंदू नेताओं के पहले निकाय की स्थापना करने की घोषणा की है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पड़ोसी देश पाकिस्तान। हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान के द्वारा अल्पसंख्यक समुदाय के मंदिरों की देखभाल करने के लिए हिंदू नेताओं के पहले निकाय की स्थापना करने की घोषणा की गई है। पाकिस्तान में सबसे बड़ा अगर अल्पसंख्यक पूछे तो वो हिंदू, सबसे बड़ा अल्पसंख्यक कौन सा है? वो हिंदू है। और हिंदू नेताओं के लिए पहले निकाय की स्थापना करने की घोषणा ये पाकिस्तान के द्वारा की गई है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ी को आईसीसी यानी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के साल के सर्वश्रेष्ठ टी ट्वेंटी क्रिकेटर के रूप में नॉमिनेटेड किया गया है? इसका राइट आंसर है option number B, Smriti Mandhana को। हाल ही में स्मृति मंधाना को आईसीसी के द्वारा यानी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के द्वारा टी ट्वेंटी क्रिकेटर के रूप में या टी ट्वेंटी सर्वश्रेष्ठ टी ट्वेंटी क्रिकेटर के रूप में नॉमिनेटेड किया गया है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिला स्तरीय सुशासन सूचकांक यानी district level good governance index वाला पहला केंद्र शासित कौन सा बना है? इसका राइट आंसर है option number A, Jammu Kashmir. District level good governance index में या district level good governance index वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश ये जम्मू कश्मीर बना है। अभी वर्ष 2019 में, वर्ष 2019 में आर्टिकल 370 समाप्त करके जम्मू कश्मीर को एज ए राज्य की श्रेणी से हटाकर केंद्र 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 शासित प्रदेश का दर्जा दिया गया है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के नए इस्पात सचिव यानी secretary in the ministry of steel कौन नियुक्त हुए हैं? इसका राइट आंसर है option number A, Sanjay Kumar Singh. Question important है। हाल ही में संजय कुमार सिंह को भारत के नए इस्पात सचिव यानी secretary in the ministry of steel के रूप में नियुक्त किया गया है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्लूरोना, जिसे इन्फ्लुएंजा व कोरोना वायरस का दुर्लभ मिश्रण कहा जा रहा है, किस देश में इसका पहला मामला पाया गया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इजराइल। हाल ही में इजराइल में इन्फ्लुएंजा व कोरोना वायरस का दुर्लभ मिश्रण, जिसे फ्लूरोना नाम से जाना जाता है, उसका मामला या या विश्व में पहला मामला ये इजराइल में देखने को मिला है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कंपनी ने 12.5 करोड़ करोड़ डॉलर में अलिस इंडिया व green investment, Alice India and green investment में 100% हिस्सेदारी खरीदी है? इसका राइट आंसर है option number D, Tech Mahindra के द्वारा। हाल ही में टेक महिंद्रा के द्वारा अलिस इंडिया और ग्रीन इन्वेस्टमेंट में 100% की हिस्सेदारी खरीदी गई। कुल कितने डॉलर के इन्वेस्ट के साथ? तो 12.5 करोड़ डॉलर के इन्वेस्ट के साथ इन दोनों कंपनियों में 100% हिस्सेदारी खरीद ली गई है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नई दिल्ली में आयोजित होने वाली छियालीसवीं जीएसटी परिषद की बैठक की अध्यक्षता किसने की है? इसका राइट आंसर है option number C, Nirmala Sitharaman. हाल ही में नई दिल्ली में जीएसटी की छियालीसवीं बैठक आयोजित की गई, जिसकी अध्यक्षता निर्मला सीतारमण के द्वारा की गई है। जीएसटी काउंसिल की जो बैठक है उसकी अध्यक्षता वित्त मंत्री के द्वारा या फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा ही की जाती है। वर्तमान समय में जो फाइनेंस मिनिस्ट्री है वो कौन है? वो है निर्मला सीतारमण। यानी छियालीसवें जीएसटी परिषद की बैठक की अध्यक्षता जो है वो निर्मला सीतारमण के द्वारा की गई है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश की पहली पेपरलेस हाई कोर्ट यानी पेपरलेस अदालत कौन सी अदालत बनी है? इसका राइट आंसर है option number A, Kerala high court. हाल ही में देश की पहली पेपरलेस हाई कोर्ट का नाम कि, किस राज्य के द्वारा किया गया या किस हाई कोर्ट के द्वारा किया गया? तो वो केरल हाई कोर्ट के द्वारा अपने नाम किया गया है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, All India Federation Cup carrom tournament 2021 में महिला वर्ग का खिताब किसने जीता है? इसका राइट आंसर है option number A, Rashmi Kumari. हाल ही में All India Federation Cup carrom tournament 2021 का खिताब ए रश्मि कुमारी के द्वारा अपने नाम किया गया है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्लूरोना जिसे इन्फ्लुएंजा व कोरोना वायरस का दुर्लभ मिश्रण कहा जाता है, या किस इसका मामला या किस देश में इसका पहला मामला पाया गया है? यह क्वेश्चन हो चुका है। ये इसका राइट आंसर होगा इजराइल। कहाँ पर पाया गया है? इजराइल में। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने कौशल रोजगार निगम पोर्टल यानी कौशल रोजगार निगम पोर्टल को लॉन्च किया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी हरियाणा। हाल ही में हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा कौशल रोजगार निगम पोर्टल को लॉन्च किया गया है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री ने इस्तीफे की घोषणा की है? यहाँ पर जो क्वेश्चन है और उससे रिलेटेड सिर्फ आंसर को बताया जा रहा है, क्योंकि इसका डीपली डिस्कशन हम Daily current affairs में करते हैं, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चनों की संख्या ज़्यादा है, अबाउट सिक्सटी क्वेश्चन के आसपास हैं। तो यहाँ पर अगर हम इसको क्वेश्चन के डिटेल को बताने लगेंगे तो ये वाला जो सेशन है बहुत लंबा चला जाएगा। तो आप लोग हमारे Daily current affairs को फॉलो करिए, जिससे आप ये वाला जो Weekly current affairs रहेगा वो एज ए रिवीजन के फॉर्म में रहेगा, जिसमें आपको फटाफट केवल रिवीजन करना है। तो हाल ही में देश के प्रधानमंत्री या हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री ने इस्तीफे की घोषणा की है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी सूडान। हाल ही में सूडान की सरकार के द्वारा या सूडान के प्रधानमंत्री के द्वारा इस्तीफा देने की घोषणा की गई है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ वाटर टैक्सी सर्विस शुरू की जाएगी? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी मुंबई। हाल ही में मुंबई में वाटर वाटर टैक्सी शुरू करने की प्लानिंग की गई है। अगर वाटर सरप्लस वाला कौन सा शहर है तो वाटर सरप्लस सरप्लस के मामले में ये मध्य प्रदेश का इंदौर शहर है। कौन सा है? मध्य प्रदेश का इंदौर शहर है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेल एवं प्राकृतिक गैस निगम यानी ONGC oil natural gas corporation की पहली महिला चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर कौन बनी है? इसका राइट आंसर है option number B Alka Mittal. हाल ही में अलका मित्तल को ओएनजीसी की पहली चेयरमैन व मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में नियुक्त किया गया, क्योंकि ये ओएनजीसी की इस पोस्ट पर नियुक्त होने वाली पहली महिला है, फर्स्ट लेडी है, इसलिए ये वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व ब्रेल दिवस 2022 यानी वर्ल्ड ब्रेल डे 2022 2022 कब मनाया गया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 4 जनवरी का। हर प्रतिवर्ष 4 जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस के रूप में मनाया जाता है और इसकी शुरुआत वर्ष 2019 से की गई है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने कहा हार्टफुलनेस इंटरनेशनल योग अकादमी की आधारशिला रखी है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी हैदराबाद में। केंद्रीय आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल के द्वारा हार्टफुलनेस इंटरनेशनल योग अकादमी की आधारशिला ये हैदराबाद में रखी गई है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना वायरस का नया वेरिएंट IHU, कोरोना वायरस का नया वेरिएंट IHU किस देश में पाया गया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी फ्रांस में। कहाँ पर पाया गया है? इसका नया वेरिएंट IHU, ये इसका पहला मामला ये फ्रांस में मिला है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चार सौ पचास सौ पचास करोड़ की लागत से बने महाराजा वीर विक्रम एयरपोर्ट के नए एकीकृत टर्मिनल का उद्घाटन कहाँ किया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी त्रिपुरा के अगरतला में। त्रिपुरा की कैपिटल अगरतला में 450 करोड़ की लागत से बने महाराजा वीर विक्रम एयरपोर्ट का या उद्घाटन किया गया और यह किसके द्वारा किया गया? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। क्वेश्चन को ऐसे भी पूछ सकते हैं कि महाराजा वीर विक्रम एयरपोर्ट कहाँ पर स्थित है? तो यह अगरतला में, त्रिपुरा की कैपिटल अगरतला में महाराजा वीर विक्रम एयरपोर्ट स्थित है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण चरण दो कार्यक्रम के तहत 31 दिसंबर 2021 तक सबसे अधिक खुले में शौच मुक्त यानी ओडीएफ प्लस या ODF ODF open defecation free plus गांव की सूची में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी तेलंगाना राज्य। स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण चरण द्वितीय कार्यक्रम के तहत 31 दिसंबर 2021 तक सबसे अधिक में या सबसे अधिक खुले में शौच मुक्त वाला या गांव की सूची में जो तेलंगाना राज्य है वो पहले स्थान पर है। वहीं बात करें तमिलनाडु की तो इसमें तमिलनाडु जो है वो दूसरे स्थान पर है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के नए महानिदेशक कौन बने हैं? इसका राइट आंसर है option number A G Ashok Kumar. हाल ही में जी अशोक कुमार को राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के नए महानिदेशक के तौर पर नियुक्त किया गया है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, 3 जनवरी 2022 को किस देश की पहली महिला शिक्षक सावित्रीबाई ज्योतिबा राव फुले की कौन सी जयंती मनाई गई? 3 जनवरी 2022 को देश की पहली महिला शिक्षक सावित्रीबाई ज्योतिबा राव फुले की कौन सी जयंती मनाई गई है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए एक सौ इक्यानवी, एक सौ इक्यानवेवीं जयंती यह 3 जनवरी 2022 को मनाई गई। यानी ज्योतिबा राव फुले, सावित्रीबाई ज्योतिबा राव फुले ये देश की पहली महिला शिक्षक हैं और इनका जन्म कब हुआ था? इन, इन, इनका जन्म दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 3 जनवरी को मनाया जाता है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के पहले किस पड़ोसी देश ने 1 जनवरी 2022 से नया भूमि सीमा कानून लागू किया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, चीन के द्वारा। हाल ही में चीन के द्वारा या ची, चीन वह देश है, भारत का पड़ोसी देश है, जिसके द्वारा 1 जनवरी 2022 से नया भूमि सीमा कानून लागू किया गया है। चीन की जो बॉर्डर लाइन है वो सबसे अधिक देशों, कितने 14 देशों के साथ बॉर्डर लाइन शेयर करता है। इसमें जो अरुणाचल, भारत का जो अरुणाचल प्रदेश का क्षेत्र है, इस यह क्षेत्र भी भारत जो है चीन के साथ टच, टच है। और अरुणाचल प्रदेश के कुल 15 जो कस्बे हैं उसका नाम बदलकर चीन ने अपने अकॉर्डिंग रख दिया है। ये जो नया भूमि सीमा कानून लागू किया गया है उसी में अरुणाचल प्रदेश के कुल 15 कस्बों का नाम चेंज कर दिया गया है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई के नए कार्यकारी निदेशक ईडी कौन नियुक्त हुए हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, उपर्युक्त दोनों, यानी दीपक कुमार व अजय कुमार चौधरी, इन दोनों को भारतीय रिजर्व बैंक के नए कार्यकारी निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। बात करें अगर आरबीआई की, तो आरबीआई की स्थापना आरबीआई अधिनियम 1934 के द्वारा 1 अप्रैल 1935 में आरबीआई की स्थापना की गई थी। आर आरबीआई का हेडक्वार्टर ये वर्तमान समय में ये मुंबई में स्थित है और प्रेजेंट टाइम में आरबीआई के जो गवर्नर हैं वो शक्तिकांत दास जी हैं। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन ट्रिलियन डॉलर मार्केट वैल्यू वाली दुनिया की पहली कंपनी कौन सी बनी है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, एप्पल। तीन ट्रिलियन डॉलर या three trillion dollar market value वाली दुनिया की पहली कंपनी एप्पल बनी है और ये संयुक्त राज्य यूएसए की कंपनी है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के गंजम जिले ने खुद को बाल विवाह मुक्त जिला घोषित किया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार लगा लीजिए, आपको किसी न किसी एग्जाम में ये क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेगा कि किस राज्य के या किस राज्य के गंजम जिले ने खुद को बाल विवाह मुक्त घोषित किया है। इसका राइट आंसर है option number A, Odisha. Odisha राज्य के गंजाम जिले के द्वारा खुद को बाल विवाह मुक्त घोषित किया गया है। इसका राइट आंसर है, सॉरी, आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोसर महोत्सव। लोसर महोत्सव किस राज्य या फिर केंद्र शासित के द्वारा मनाया जाता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, लद्दाख के द्वारा। लोसर महोत्सव का आयोजन प्रतिवर्ष लद्दाख में किया जाता है एज ए न्यू ईयर के फॉर्म में। जैसे हमारे यहाँ नया साल मनाया जाता है या फिर जो यहाँ पे जो भी यूपी हुआ, बिहार हुआ और बाकी एमपी, यहाँ के जितने भी क्षेत्र हैं यहाँ पे न्यू ईयर के रूप में मनाया जाता है। लेकिन ये जो जम्मू कश्मीर है, सॉरी लद्दाख का क्षेत्र है, यहाँ पर न्यू ईयर को एज ए लोसार महोत्सव के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकेले दक्षिणी ध्रुव पहुंचने वाली पहली भारतवंशी महिला कौन बनी है? इसका राइट आंसर है option number A Harpreet Chandi. Harpreet Chandi यह अकेले दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाली पहली भारतवंशी महिला के रूप में बनी है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मंत्रालय के स्मार्ट सिटी मिशन ने smart city and academia towards action and research यानी सार नामक कार्यक्रम शुरू किया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी आवास एवं शहरी कार्य मंत्रालय के द्वारा। हाल ही में आवास एवं शहरी कार्य मंत्रालय के द्वारा smart city and academia towards action and towards action and research यानी सार नामक कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिकी परमाणु वाहक की कमान संभालने वाली पहली महिला नौसेना कैप्टन कौन बनी है? इसका राइट आंसर है option number A Amy Born Smith. हाल ही में एमी बॉर्न स्मिथ को अमेरिकी परमाणु वाहक की कमान संभालने वाली पहली महिला नौसेना कैप्टन के रूप में नियुक्त किया गया है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कंपनी ने साइबर हमलों से निपटने के लिए इजरायली सिक्योरिटी स्टार्टअप सिंप्लीफाई सिंप्लीफाई का अधिग्रहण किया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी गूगल। हाल ही में गूगल के द्वारा साइबर हमलों से निपटने के लिए इजरायली सिक्योरिटी स्टार्टअप सिंप्लीफाई का अधिग्रहण किया गया है। बात करें अगर पेगासस सॉफ्टवेयर, जो जो पेगासस पेगासस सॉफ्टवेयर है, इसका इसका संबंध भी इजराइल से है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामनाथ गोयनका पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी पत्रकारिता के क्षेत्र में यह पुरस्कार दिया जाता है और इस वर्ष जिसान ए लतीफ़ को रामनाथ गोयनका पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। बात करें अगर पत्रकारिता के क्षेत्र में तो पुलित्जर पुरस्कार पुलित्जर पुरस्कार ये भी पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाने वाला या पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार है। वहीं राम जो है रामनाथ गोयनका पुरस्कार इसे जिसान ए लतीफ़ को दिया गया है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पद्मश्री पुरस्कार विजेता डॉक्टर सिंधुताई सपकाल का तिहत्तर साल की उम्र में निधन हो गया, ये किस राज्य से संबंधित हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए महाराष्ट्र। हाल ही में सिंधुताई सिंधुताई सपकाल का निधन हो गया है और यह जो है महाराष्ट्र राज्य से संबंधित है। इन्हें या सिंधुताई सपकाल को अनाथों की माँ क्या कहा जाता है? इन्हें अनाथों की माँ के नाम से जाना जाता है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत कितने देशों के साथ अभ्यास मिलन 2022 मेगा नौसैनिक युद्ध खेलों की मेजबानी करेगा? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, कुल 46 देशों के साथ। भारत कुल छियासो कुल छियालीस देशों के साथ अभ्यास मिलन 2022 नौसैनिक युद्ध खेलों की मेजबानी करेगा। और यह कहाँ पर होगा या इसका ये जो अभ्यास मिलन 2022 है यह विशाखापत्तनम में विशाखापत्तनम में इसका आयोजन किया जाएगा। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन यानी इंटरनेशनल सोलर अलायंस में शामिल होने वाला 102वां देश कौन बना है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, एंटीगुआ व बारबुडा। हाल ही में एंटीगुआ व बारबुडा को इंटरनेशनल सोलर अलायंस में शामिल होने वाला 102वां देश बनाया गया है। वहीं बात करें 101वां देश तो यूएसए यानी United United State of America, इसको 101वें देश के रूप में शामिल किया गया है। किसमें? आईएसए यानी इंटरनेशनल सोलर सोलर अलायंस। इसकी स्थापना वर्ष 2015 में किया गया था और इसका जो हेडक्वार्टर है वो भारत या भारत जो हरियाणा राज्य है वहाँ के गुड़गांव में स्थित है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड 2021 से किस देश को सम्मानित किया गया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, डेनमार्क। हाल ही में डेनमार्क को मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है। बात करें डेनमार्क की कैपिटल तो क्या है? डेनमार्क की कैपिटल ये कोपेनहेगन है, कोपेनहेगन है और डेनमार्क एक यूरोपीय देश है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2022 की थीम लॉन्च की है। तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2022 की थीम क्या है? सतत भविष्य के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी में एकीकृत दृष्टिकोण, यानी ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2022 के थीम के रूप में सतत विकास के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी में एकीकृत दृष्टिकोण को चुना है। बात करें प्रतिवर्ष 29 फरवरी को, प्रतिवर्ष हर वर्ष 29 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, World Economic Outlook World Economic Outlook report 2022 को किसने लॉन्च किया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, आईएमएफ यानी अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। इस इसी के द्वारा यानी आईएमएफ के द्वारा हर वर्ष वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक नामक रिपोर्ट जारी किया जाता है। इसकी स्थापना वर्ष 1944 के ब्रेटन वुड्स समझौते के तहत 27 दिसंबर वर्ष 1945 को की गई थी और साथ ही सत्ताईस दिसंबर उन्नीस सौ, सत्ताईस दिसंबर 1945 को इसकी स्थापना की गई थी और वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ इन दोनों को जुड़वा बहन के नाम से जाना जाता है। और इसका हेडक्वार्टर अगर पूछे तो वॉशिंगटन डीसी में इसका हेडक्वार्टर है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व युद्ध अनाथ दिवस यानी world day of war orphans 2022 कब मनाया गया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 6 जनवरी को। हाल ही में 6 जनवरी को विश्व युद्ध अनाथ दिवस के रूप में मनाया गया है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वचालित उत्पादन नियंत्रण यानी एजीसी परियोजना राष्ट्र को किसने समर्पित किया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी केंद्रीय विद्युत मंत्री आर के सिंह के। केंद्रीय विद्युत मंत्री आर के यानी राकेश सिंह के द्वारा स्वचालित उत्पादन नियंत्रण परियोजना ये राष्ट्र को समर्पित किया गया है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2022 यानी नेशनल यूथ फेस्टिवल का आयोजन कहाँ होगा? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए पुदुचेरी में। इस वर्ष यानी वर्ष 2022 का राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन ये पुदुचेरी में होगा। पुदुचेरी में कुल चार जिले हैं। पहला तो पुदुचेरी है, दूसरा जो है आ, क्या है, दूसरा कराईकल है, तीसरा माहे है, पुदुचेरी, कराईकल, माहे और चौथा क्या है ये यमन, चौथा यमन। ये पुदुचेरी में कुल चार जिले शामिल हैं जहां पर पुदुचेरी में राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2022 का आयोजन किया जाएगा। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मूल के किस व्यक्ति को चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स द्वारा यूएस इंडियन बिजनेस काउंसिल यानी यूएसआईबीसी का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर है option number D Atul Keshav को। हाल ही में अतुल केशव को चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स द्वारा यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के कृत्रिम सूरज ने 17 मिनट तक सात क, या किस देश के कृत्रिम सूरज ने 17 मिनट तक 7 करोड़ डिग्री सेल्सियस ऊर्जा निकालकर विश्व रिकॉर्ड बनाया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी चीन के द्वारा। यह रिकॉर्ड जो है तीन चीन के द्वारा बनाया, यानी कृत्रिम सूरज, कृत्रिम सूर्य का निर्माण यह चीन के द्वारा किया गया है, जो 17 मिनट तक 7 करोड़ डिग्री या 7 करोड़ डिग्री सेल्सियस ऊर्जा निकालकर विश्व रिकॉर्ड बनाया है। यानी जो जो सूर्य जो नेचुरल सूर्य है उससे पाँच गुना, यह एनर्जी पाँच गुना अधिक है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसे आजीवन कैबिनेट मंत्री का दर्जा दिया गया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, गोवा के केंद्रीय मंत्री या गो, गोवा के कैबिनेट मंत्री प्रताप सिंह राणे को आजीवन कैबिनेट मंत्री का दर्जा दिया गया है। ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन इनका जो कार्यकाल था ये 50 वर्ष पूरा हो चुका था, जिसके उपलक्ष्य में प्रताप सिंह राणे को आजीवन कैबिनेट मंत्री का दर्जा दिया गया है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, संघाई सहयोग संगठन यानी संघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन एससीओ के नए महासचिव कौन बने हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, चीन के झांग मिंग को। चीन के झांग मिंग को एससीआई के नए यानी एससीओ यानी संघाई संघाई सहयोग संगठन के नए महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। एससीओ में एससीओ में वर्तमान समय में कुल नौ देश हैं। जो नौवां देश है वो कौन सा है? वो ईरान। एससीओ में नौवें देश के रूप में ईरान को शामिल किया गया है। भारत और पाकिस्तान को संयुक्त रूप से वर्ष 2017 में एससीओ की सदस्यता प्राप्त हुई थी। किसको? इंडिया और पाकिस्तान, इन दोनों को। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहाँ की सरकार ने स्टूडेंट स्टार्टअप और इनोवेशन पॉलिसी 2.0 को लॉन्च किया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, गुजरात। हाल ही में गुजरात की गवर्नमेंट के द्वारा student startup and innovation policy 2.0 का अनावरण किया गया है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुरक्षा परिषद की आतंकवाद निरोधी समिति यानी सीटीसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? इसका राइट आंसर है option number B, T S Tirumurti. हाल ही में टी एस तिरुमूर्ति को सुरक्षा परिषद की आतंकवाद निरोधी समिति के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुराष्ट्रीय अभ्यास सी ड्रैगन 2022, सी ड्रैगन 2022 किन छह देशों के बीच आयोजित हुआ है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, भारत, जापान व छठा देश दक्षिण कोरिया। इन छह देशों के साथ सी ड्रैगन 2022 का आयोजन किया गया है और यह बहुराष्ट्रीय अभ्यास है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंक ज्योतिष में पहली बार गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड और 2022 का पहला वर्ल्ड रिकॉर्ड किस भारतीय ने बनाया है? इसका राइट आंसर है option number A, JC Chaudhary. JC Chaudhary यानी क्वेश्चन को ऐसे भी पूछ सकता है कि अंक ज्योतिष में पहली बार गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड किसके द्वारा बनाया गया है? तो यह जेसी चौधरी के द्वारा बनाया गया है। वहीं क्वेश्चन दूसरा क्वेश्चन बन सकता है कि वर्ष 2022 का पहला वर्ल्ड रिकॉर्ड यह किस भारतीय के द्वारा बनाया गया है, तो उसका भी खिताब जेसी चौधरी के नाम पर है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ममता बियॉन्ड 2021 यानी ममता बियॉन्ड 2021 नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? इसका राइट आंसर है option number B Jayant Ghoshal. Jayant Ghoshal के द्वारा ममता बियॉन्ड 2021 नामक बुक लिखी गई है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृषि लागत और मूल्य आयोग यानी commission for agriculture cost and price CACP के फिर से अध्यक्ष कौन बने हैं? इसका राइट आंसर है option number C Vijay Pal Sharma. Question most important है। हाल ही में विजय पाल शर्मा को commission for agriculture cost cost and price के फिर से जो है अध्यक्ष के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पहले ओपन रॉक संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ किया गया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी हैदराबाद में। भारत के पहले ओपन रॉक संग्रहालय का उद्घाटन ये हैदराबाद में किया गया है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन थे वो सारे कंप्लीट हो चुके हैं। जो 3 जनवरी से लेकर 9 जनवरी तक जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs थे इन सभी का रिवीजन इस वीडियो में किया गया है। तो फ्रेंड, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हमारे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you for watching my video. जय हिंद।